Hello everyone, welcome back to our channel raiseinteriors. तो गाइज़ आज आपके लिए बहुत ही Trending design लेकर आए हैं जो कि moulding wall का होता है। आपने बहुत डिज़ाइन देखे होंगे इस तरीके के। ये आज हमने फाइनल बनाकर ये वाला डिज़ाइन दिखाना है आपको। Wpc charcoal moulding में कितना खर्चा आता है और कितनी बड़ी इसकी लेंथ आती है, कितने एम एम में ये आती है और किस मटेरियल की बनी होती है, सब कुछ आज वीडियो के अंदर बात करते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो फ्रेंड, जिस वॉल पर हमें इसे लगाना होता है सबसे पहले उस वॉल का साइज़ ले लेते हैं। जैसे कि हमें इस वाली वॉल पर लगाना है तो इस वॉल का साइज़ हमारा 15 फीट की इसकी चौड़ाई है और 10 फीट इसकी हाइट है। तो सबसे पहले हमें इसमें इसको वॉल पर ड्रॉ करना होता है, वॉल पर मार्किंग करनी होती है कि कहाँ पर हमें डिज़ाइन लगाना है। तो इसके लिए हमने हाइट में इसे एक फिट नीचे लिया और इसके नीचे से इस कटिंग से छः इंची ऊपर और दोनों साइड में हमने छः छः इंची इसका स्पेस छोड़कर इसे मार्किंग कर ली है। तो हमने चारों तरफ इसकी मार्किंग करने के बाद में जो हमने बीच के और दो बॉक्सेस, साइड के दो बॉक्स और जो बीच में मिड में एक बॉक्स है उसको डिवाइड करके निकाल लिया है। बॉक्सेस बनाने के लिए वॉल पर दोनों साइड हमें इक्वली बॉक्स बनाने होते हैं। जैसे कि हम इन बॉक्स को सवा दो फीट यानी कि सत्ताईस इंच के बॉक्स बना रहे हैं और जो बीच वाला बॉक्स है वो उसे जस्ट डबल कर देंगे और जो नीचे वाला बॉक्स है उसे हम दो फीट का बना रहे हैं। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर मार्किंग कर रहे हैं इसकी बॉक्सेस की अलग-अलग वे में। अब जो हमें अंदर की Bidding जो हमें लगानी है इसकी moulding, उसकी मार्किंग अलग हो जाएगी और जो आउटर Bidding है इसकी आउटर वाली moulding है उसकी मार्किंग अलग हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं क्लियरली हमने डिज़ाइन अपना बिल्कुल ड्रॉ कर लिया है। अब हमें इसमें moulding पेस्ट करनी है या फिर उसे moulding को नेल्स के थ्रू लगाना है। बात करते हैं Wpc moulding के साइज़ की, तो इसमें क्या-क्या साइज़ हमें अवेलेबल मिलते हैं मार्केट में। तो ये 22 एम एम से स्टार्ट होती है और 65 एम एम तक मिल जाती है। 22 M M, thirty M M, thirty eight M M, forty five और सिक्सटी फाइव एम एम मिल जाती है। इसमें दो पैटर्न आते हैं, एक तो टेपर वाला पैटर्न आता है और एक ताज का पैटर्न आता है, ताज Bidding वाला पैटर्न। तो आप इसमें हमने यहाँ पर जो यूज़ की है ये थर्टी एट एम एम की Taper Bidding यूज़ की है और इसके साथ में जो हमने अंदर वाली Bidding ली है वो 22 एम एम की Taper Bidding अंदर वाले साइज़ के लिए। सबसे पहले हमें एक फर्मा बना लेना है जो कि हमारा 45 डिग्री पे उसको कट कर देगा ताकि हमारा राइट एंगल बन जाए। करंट अच्छे से मिलानी होती है तो उसके लिए हमें एक फर्मा तैयार कर लेना है। फर्मा तैयार करने के बाद में हम अपनी Bidding को अच्छे से कटिंग करके साइड टू साइड और उस जो वो जो हमने मार्किंग की लाइन की हुई है उसी पर ही सेट करना होता है। आप इसके अंदर 17 नंबर की कील यूज़ कर सकते हैं, हेडलेस वाली, बिना हेड की यूज़ करनी है कील, ताकि उसमें हमें कोई भी हेड ना दिखे ऊपर से। Bidding को कटिंग करने के बाद में उसके पीछे अच्छे से फेविकोल लगाकर उसे दीवार पर पेस्ट करना होता है। फिर उसके ऊपर एक दो कील वगैरह लगाकर उसे अच्छे से जाम कर देते हैं।
आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक फर्मा रेडी किया है। फर्मे रेडी करने के बाद में क्या कि उससे अच्छे से करंट को कट कर सकते हैं, उसमें हमारा एक्यूरेसी अच्छी आ जाती है, कोई उसमें जो उसका जॉइंट होता है उसमें कोई गैप नहीं आता। तो उसके लिए हमें सबसे पहले एक फर्मा रेडी करना होता है ताकि जो हमारी करण आए अच्छे से मिल कर आए। तो अब हमने यहाँ पर जो तीसरी Bidding लगानी है उसका निशान लेकर उसे उस फर्मे के अंदर रख के आरी से हमने उसे कट कर लेंगे। जैसे हमने उसे कट कर लिया तो उस पर हल्का सा एमरी पेपर से या फिर रंदा लगाकर उसका जो इनर वाला जॉइंट है उसे अंदर से थोड़ा सा घिस लेंगे और फिर उस पर अच्छे से फेविकोल लगाकर उसे हम कील के सहारे से वॉल पर लगा देंगे। अगर आप नेल्स यूज़ नहीं करना चाह रहे हैं तो आप पॉलीफिक्स की ग्लू यूज़ कर सकते हैं, उसमें हमें नेल्स की भी रिक्वायरमेंट नहीं होती, वो डायरेक्ट ही ऐसे ही पेस्ट हो जाती है वॉल पर। तो आप देख सकते हैं हम कितने अच्छे से यहाँ पर ग्लू लगाएंगे ताकि हमें एक दो कील ही लगानी पड़े इसमें। ग्लू का रोल बहुत अच्छा होता है, ग्लू से ये इतना अच्छा पेस्ट हो जाता है। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर इसके ऊपर ग्लू फेविकोल लगा लिया है और इसमें हम सिर्फ दो या तीन कील का यूज़ करेंगे, एक ऊपर वाले कॉर्नर पे और एक नीचे वाले कॉर्नर पे और एक इसके बीच में। तीन कील लगाकर हम इसे रोक देंगे। तीसरी Bidding भी हमने अपने मार्किंग के अकॉर्डिंग उस पर लगा दी है। अब जो बात आती है, अब चौथी Bidding जो नीचे वाला पोर्शन की Bidding है उसकी हमें लगानी होगी। तो उसके लिए हमें अपना जो चौथा कट है वो भी साइज़ के अकॉर्डिंग फर्मे से कटिंग करके लगा देना है। तो आप भी देख सकते हैं एक बॉक्स हमारा कंप्लीट हो गया है। moulding के अगर साइज़ की बात की जाए तो इसकी लेंथ जो आती है वो हमारी छियानवे इंची यानी आठ फीट की लेंथ आती है। तो इसको हमें इस तरीके से काटना है ताकि हमें इसका वेस्ट नहीं हो ज़्यादा, अच्छे से यूज़ है। अगर हम इसमें जॉइंट भी लगाने हैं तो जॉइंट भी इजीली इसमें लग जाते हैं। तो अब हमारा जो अंदर का डिज़ाइन है वो हमारा बाईस एम एम की Bidding से बनेगा, जो कि आप देख सकते हैं बाईस एम एम की Bidding हमने दोनों तरफ उसके एज करंट में काट कर उस पर भी फेविकोल ग्लू लगाकर उसमें एक दो नेल्स से उसे रोक देंगे। सबसे पहले हम अपना आउटर बॉक्स बनाएंगे, उसके बाद उसका अंदर वाला बॉक्स, इनर बॉक्स रेडी करेंगे। एक एक करके स्टेप बाय स्टेप हम सारी वॉल moulding इस तरीके से लगा लेंगे।
इनर बॉक्स के ऊपर वाली moulding भी हमने इसी तरीके से लगा ली है। आप देख सकते हैं हमने एक बॉक्स पूरा कंप्लीट कर लिया है और इसमें हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगा लगाने में। तो इसी तरीके से हमें एक एक करके सारे बॉक्स कंप्लीट करने होंगे, तभी वॉल का डिज़ाइन पूरा हो पाएगा। इसके बाद हमें बीच वाले डिज़ाइन को बनाना होगा। तो इसके लिए हमें इसमें जो 38 एम एम वाली Bidding है वो वाली Bidding सबसे पहले लगानी होगी। वॉल moulding design में आप काफ़ी सारे डिज़ाइन बना सकते हैं। इसमें आप सिंगल Bidding का भी डिज़ाइन बना सकते हैं, डबल Bidding का भी, और इनके बीच में एक गोल्डन प्रोफाइल पत्ती भी लगा सकते हैं जो कि आजकल काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा है। बॉक्स कंप्लीट करने के बाद में इसके अंदर हमें इसमें वॉलपेपर लगाना होगा। वॉलपेपर भी लगा सकते हैं या फिर इसके अंदर ग्लास का डिज़ाइन दे सकते हैं, चारकोल सीट या मार्बल सीट भी लगा सकते हैं। आप इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे डिज़ाइन बाद में इसे रेनोवेट कर सकते हैं। या फिर इसमें जो दो साइड वाले बॉक्स होते हैं, दोनों साइड जो बॉक्स होते हैं उसमें हमें लाइट हैंगिंग लाइट का ऑप्शन मिल जाता है। अगर उसमें लाइट का फंक्शन है तो वहाँ पर आप दो लाइट दे सकते हैं और बीच वाले पोर्शन में एक अच्छा सा वॉलपेपर आ जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा लुक देता है वॉल पर। आपको लास्ट में इसका फाइनल लुक दिखाएंगे किस तरीके से हमने इसको डिज़ाइन किया है। बात की जाए इसके यूजेस, हम इसे सिर्फ इंटीरियर पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। और ये WPC material की बनी होती है, चारकोल WPC material की बनी होती है ये। लाइफ की बात की जाए तो 15 से 20 साल ये आराम से चल जाती है। बाकी इसके ऊपर पेंट होकर तभी इसका लुक अच्छे से निकल कर आता है। बात की जाए कि पर पीस moulding का प्राइस मार्केट में क्या चल रहा है, तो गाइज़ ये जो 22 एम एम वाली एक moulding है उसका जो प्राइस है वो मार्केट में अस्सी रुपये के आसपास है। और जो ये 38 एम एम वाली जो moulding है उसका प्राइस आपको 160 से 170 के बीच इजीली मिल जाता है मार्केट में। अगर पूरे वॉल की डिज़ाइन की बात की जाए कि कितने रुपए स्क्वायर फीट पे इसका खर्चा आता है, तो 30 टू 35 पर स्क्वायर फीट पे इसका खर्चा आता है, लेबर इंक्लूड करके। तो आप देख सकते हैं मोस्टली हमारा डिज़ाइन रेडी हो गया है। एक दो पीस ही अभी बचे हुए हैं, उन्हें लगाकर आपको फाइनल लुक दिखाते हैं किस तरीके से आता है। हमने यहाँ पर वॉल पर झीरी कटवा कर इसमें दोनों साइड दोनों बॉक्सों में लाइट का वायर भी निकाल लिया है। गाइज़ अगर आपको wall moulding, WPC moulding, charcoal moulding की रिक्वायरमेंट है तो आप हमें Contact कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक में आपको हमारा WhatsApp नंबर और फ़ोन नंबर मिल जाएगा। हम पैन इंडिया डिलीवर कर देते हैं, आपको इससे अच्छा रेट कहीं नहीं मिलेगा। आपको जहाँ पर भी लोकेशन होगी आपको हम वहाँ पर डिलीवर करके देंगे।
आप खुद से भी इसे लगा सकते हैं, प्रोसीजर हमने आपको बता दिया है। बहुत इजीली प्रोसेस है, आप खुद से भी लगा सकते हैं। और फुल हमने आपको इसका वीडियो दिखाया है कि किस तरीके से लगता है। आप देख सकते हैं लगने के बाद कितना अच्छा लुक आ रहा है इसका। इसमें दोनों साइड बॉक्स, दो बॉक्सेस में हैंगिंग लाइट आएगी और जो बीच वाला पोर्शन है इसमें आप कोई फ़ोटो या फिर कोई वॉलपेपर लगा सकते हैं। तो गाइज़ ऐसी ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करें। Thank you guys.